नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में Bajaj housing finance को डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये स्टॉक जो है अपना आज क्वार्टरली नंबर डिक्लेयर करने वाला है। तो नंबर कैसे रहेंगे इसको समझें, आगे के ट्रेंड को समझें। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। इस समय 136 का प्राइस ट्रेड कर रहा है। बहुत सारे लोग जो एक रिवर्स हुआ था वहाँ रिग्रेट कर रहे थे कि मैंने क्यों बेचा, वही लोग अब अगेन खुश हो रहे होंगे। सबसे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है, इसको ज्वाइन करें, दोस्तों में शेयर करें। और Bajaj housing finance स्टॉक में देखेंगे कि नेट प्रॉफिट लगभग 9% बढ़ सकता है, मार्जिन स्टेबल हो सकता है और AUM assets under management 25% बढ़ सकता है, ऐसा एक्सपेक्टेशन दिख रहा है। लेकिन इस समय लेकिन इस समय मुझे लगता है कि जो जो वॉल्यूम है वो कॉमन है, रिसेंट की जो डिलीवरी है वो ठीक ठाक तो दिख रही है, लेकिन ट्रेंड थोड़ा मिसिंग है। और आज के रिजल्ट के बाद कल की क्लोजिंग इंपोर्टेंट है कि कल कहाँ क्लोज होता है। यहाँ जो लास्ट सपोर्ट है इसके आसपास दिख रहा है और ऐसे सपोर्ट जब भी ब्रेकडाउन होते हैं तो स्टॉक सेवियर सेलिंग में 20-40% क्रैश करता है। तो मैंने पहले भी कहा 152 एक मेजर रेजिस्टेंस है, जब तक ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट नहीं हो सावधान बरतेंगे। नीचे के साइड स्टॉक 110 और 80-90 जैसे लेवल्स भी आने वाले दिनों में दिख सकता है।